हेलो दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं माउंट एजुकेशन। आज मैं बात करने जा रहा हूँ हमारे SECOND SEMESTER के स्टूडेंट्स से जो परेशान हैं कि उनकी ASSIGNMENT के बारे में नोटिफिकेशन कब आएगी, ASSIGNMENT की डेट कब आएगी, आखिर कब जो है उनको कोई जानकारी मिलेगी कि उनके ASSIGNMENT कब से स्टार्ट होंगे। तो उसी के बारे में आज मैं बात करने जा रहा हूँ। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए ये दोस्तों बात करते हैं हमारे SECOND SEMESTER के स्टूडेंट्स जो लोग परेशान हैं कि उनके ASSIGNMENT की डेट कब आएगी। तो मैं उन लोगों को बता दूं कि delhiuniversity की वेबसाइट पर कुछ समय पहले जो है एक नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया था जिसमें उनका एकेडमिक कैलेंडर लिखा हुआ था। तो आप ये देख सकते हैं, आप ध्यान से इसको देखेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी कि लोगों के फर्स्ट सेमेस्टर का एग्ज़ाम कब हुआ था, मार्च में। तो यहाँ देख सकते हैं आप लोगों के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम डेट मार्च में लिखी गई है, 15 मार्च से लेकर 27 मार्च तक। तो उसी तरीके से फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के ही इवन सेमेस्टर यानी आपका SECOND SEMESTER, तो SECOND SEMESTER के बारे में क्या लिखा गया है एकेडमिक कैलेंडर में, आप लोगों के SECOND SEMESTER के एग्ज़ाम कंडक्ट होंगे 12 अगस्त से लेकर 24 अगस्त तक। एग्ज़ाम कंडक्ट तो आप लोगों के हो नहीं रही, ASSIGNMENT बेस्ड इवेल्युएशन पे ही आप लोगों को पास करा जाएगा। तो ASSIGNMENT से रिलेटेड गाइडलाइंस कब तक आ सकती हैं, उसके लिए हम चलते हैं SOL की वेबसाइट पे। आप देखेंगे SOL की वेबसाइट पे अभी कुछ टाइम पहले तक फोर्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स के ASSIGNMENT सबमिट हो रहे थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं CBCS semester fourth. जब आप नीचे नीचे स्क्रॉल करेंगे और उसके इस लिंक पे जाएंगे तो आप देखिए ABE login for answer sheet upload. इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्या लिखा आ गया, सबमिशन क्लोज। दो दिन पहले ही जो है उनके सबमिशन क्लोज हुए हैं। अब उन लोगों के सबमिशन क्लोज हो चुके हैं, तो अब बहुत जल्दी जो है लगभग आप मान के चल सकते हैं कि इसी हफ्ते में आप लोगों के ASSIGNMENT बेस्ड इवेल्यूशन की गाइडलाइंस और DATESHEET जो है रिलीज़ कर दी जाएगी। तो आखिर किस तरीके से आपकी गाइडलाइंस होगी, किस तरीके से DATESHEET होगी, उसके बारे में भी हम देख लेते हैं ताकि आपको एकदम क्लियरिटी हो जाए कि जब आपकी गाइडलाइंस आएंगी तो आपकी गाइडलाइंस में क्या लिखा हो सकता है, DATESHEET आएगी तो आप DATESHEET को किस तरीके से देख सकते हैं और आपको अपनी आंसर शीट कहाँ पर किस तरीके से अपलोड करनी है, तो उसके बारे में सब कुछ देख लेते हैं। देखिए ये अभी तो फोर्थ सेमेस्टर के ASSIGNMENT सबमिट हो रहे थे, तो उसी तरीके से यहाँ पर सिर्फ फ़र्क इतना होगा कि फोर्थ सेमेस्टर की जगह SECOND SEMESTER लिखा जाएगा और इसी तरीके से ए बी गाइडलाइंस आएंगी और गाइडलाइंस लगभग पूरी तरीके से सेम ही होंगी। उसमें जो है यहाँ पर फोर्थ सेमेस्टर की जगह आपका SECOND SEMESTER लिखा होगा और हम अगर गाइडलाइंस को रीड करें तो आपको समझ में आ जाएगा आपके लिए गाइडलाइंस भी किस तरीके से होंगी। आपको एक आइडिया लग जाएगा कि 90% गाइडलाइंस आपकी इसी तरीके से होंगी, हल्का फुल्का कोई चेंज होगा तो वो जब आएंगी तो हम उसके बारे में तभी बात कर लेंगे। तो अभी देख सकते हैं सिर्फ 3 पॉइंट लिखे हुए हैं गाइडलाइंस के अंदर, ज़्यादा कोई बड़ी बात नहीं है, सिर्फ 3 पॉइंट लिखे हुए हैं। एक एक पॉइंट को हम देख लेते हैं। For the purpose of A B यानी ASSIGNMENT based evaluation, students have to follow the process mention below.
आपको सिर्फ इन तीन प्रोसेस को फॉलो करना है। Download the question paper. The question paper of all subjects और paper will be available on the S O L website on tenth July. उनका कब आया था? टेंथ जुलाई को। और आपका कब आएगा? लगभग बारह अगस्त पर सब डेट चेंज होगी कि किस दिन आपके क्वेश्चन पेपर आएंगे ASSIGNMENT के, वो डेट आएगी। तो आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कहाँ से करना है? आपको क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करना है एस ओ एल की वेबसाइट से। अब देखो मैं आपको बताता हूँ, आपको ये मेन पेज पे आएंगे तो मेन पेज पे यहाँ पे लिखा हुआ है देखो A B question paper C B C S mode semester fourth. इसी तरीके से यहाँ पे सेमेस्टर सेकंड लिखा जाएगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप एक नए पेज पे आ जाएंगे और यहाँ पर सभी कोर्सेज़ की अलग अलग क्वेश्चन पेपर डले हुए हैं। उसी तरीके से आपके जैसे ये फोर्थ सेमेस्टर के डले हुए हैं उसी तरीके से आपके सेकंड सेमेस्टर के डले होंगे। आप किसी पे भी क्लिक करेंगे आपके क्वेश्चन पेपर आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस तरीके से देखो मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आप डाउनलोड कर पाएंगे। अब देखते हैं क्वेश्चन पेपर डाउनलोड किस तरह करना है, कोई समझ में आ गया। अब देखते हैं अगली बात। Student are advise to download the question paper as per their admit card. मतलब जिसका जो जो सब्जेक्ट है वो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है अपने क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड कर ले। ये सबके लिए ओपन हो जाएंगे, आपको कोई लॉगिन करने की जरूरत नहीं है। आप अपना एस ओ एल के पेज पे आके यहाँ से जो है अपना क्वेश्चन पेपर हर कोई डाउनलोड कर सकता है। अब बात करते हैं आंसर किस तरीके से लिखना है। Student have to write answer of any two out of four question. मतलब आप लोगों को चार क्वेश्चन दिए जाएंगे, चार में से कोई दो क्वेश्चन के आंसर लिखने होंगे, बस दो ही के आंसर लिखने हैं चार में से कोई, और दोनों क्वेश्चन की मार्क्स की वेटेज इक्वल होगी। Student will write the answer on A four size paper. आपको ए फोर साइज़ के पेपर पे लिखना है, चाहे वो रूल हो चाहे वो प्लेन हो, चाहे वो लाइन वाली हो चाहे वो प्लेन वाली हो, बिना लाइन वाली हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। आप किसी भी ए फोर साइज़ के पेपर पे जो है अपना आंसर लिख सकते हैं। आप चाहे तो रजिस्टर के पेज पे भी लिख सकते हैं, ए फोर साइज़ का है तो लिख सकते हैं। The answer will be written by student using blue और ब्लैक पेन ओनली। आपको ब्लैक और ब्लू में से ही कोई एक पेन का इस्तेमाल करना है, चाहे आप ब्लैक का करें चाहे आप ब्लू का करें, आप दोनों का भी कर सकते हैं। हेडिंग ब्लैक से लिख लें और बाकी कंटेंट ब्लू से लिख लें, तो आप कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इन दोनों के अलावा और कोई रेड या ग्रीन पेन का इस्तेमाल नहीं करना है। Student will write their school roll number, यानी आपका जो एस ओ एल रोल नंबर है वो आपको लिखना है, examination roll number, paper name, paper का जो आपका सब्जेक्ट का नाम होगा, एंड कोड। पेपर कोड आपको जब एडमिट कार्ड आएगा तो उसी में लिखा मिलेगा। ये चार चीज़ें, S O L roll number, examination roll number, paper का नाम यानी सब्जेक्ट नेम और पेपर कोड, ये चारों चीज़ें जो है आपको फ्रंट शीट के टॉप पे लिखना है। The numbering will be done on each page of the answer sheet. और आपको जो है हर पेज पे नंबरिंग करनी है। तो आपको फ्रंट शीट पे सिर्फ ये चारों चीज़ें लिखनी है और हर पेज पे नंबरिंग करनी है। और student have to scan all the pages of the answer sheet of a particular subject और paper and create one P D F. आपको क्या करना है, एक सब्जेक्ट की एक पीडीएफ फाइल बनानी है, मतलब हर आंसर की एक पीडीएफ फाइल नहीं बनानी है, आपको जो है एक सब्जेक्ट की एक पीडीएफ फाइल बनानी होगी। यानी एक, एक सब्जेक्ट में आपको दो आंसर लिखने हैं तो आपको दोनों आंसर की मिलाकर एक पीडीएफ फाइल बनानी है। और apart from that they are advise to name the PDF file same.
as the name of the paper for their easy reference. आपको ये एडवाइस किया जाता है कि आपके जो पीडीएफ फाइल का नाम होगा वो आप अपने पेपर के नाम पर रख लो, ताकि जो है आपको ढूंढने में आसानी होगी। बाकी ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, आप जो है पीडीएफ फाइल का नाम कुछ भी रख सकते हैं। वो बस ये एडवाइस कर रहे हैं कि ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो सके, आप पीडीएफ फाइल का नाम जो है अपने पेपर के नाम पर रख लो। Upload of the answer sheet, आपने क्वेश्चन पेपर डाउनलोड कर लिया, आंसर लिख लिए, अब आपको अपलोड करनी है। आपको सिंपली जाना है, लॉगिन करना है, डैशबोर्ड पर अपलोड करनी है। अपलोड किस तरीके से करनी है वो आपको मैं दिखा देता हूँ। अब अपलोड करना है तो अपलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सिंपली एस के पेज पे आएंगे, यहाँ पर A B log in for answer sheet upload इस पर क्लिक करेंगे तो अभी देखो फोर्थ सेमेस्टर का है वो क्लोज हो गया। उसी तरीके से SECOND SEMESTER का आपका ओपन हो जाएगा और उस पर सिर्फ आपको एस ओ एल रोल नंबर और बारकोड डालना है और आप जो है अपने ASSIGNMENT को अपलोड कर पाएंगे इजीली। अब आपको कितना टाइम मिलेगा ASSIGNMENT अपलोड करने के लिए, छः सात दिन तो आपको लगभग मिलते ही हैं। मैं आपको दिखाता हूँ सेमेस्टर फोर्थ का जब DATESHEET आई थी तो उसमें लिखा हुआ था टाइम कितना मिलेगा। उसी तरीके से आपके SECOND SEMESTER की DATESHEET आएगी, आप एक बार इसको देख लो, आपको आइडिया लग जाएगा। जैसे मैंने ये बीए की DATESHEET ऑन करी तो यहाँ पर दस तारीख को सभी के पेपर आए थे, क्वेश्चन पेपर आए थे, तो उनको जो है इकोनॉमिक्स का पेपर अपलोड करने के लिए डेट दी गई पंद्रह तारीख की, हिंदी का पेपर के लिए मिली पंद्रह तारीख की, इंग्लिश के पेपर के लिए मिली सोलह तारीख की और मैथ्स के पेपर के लिए सोलह तारीख की। मतलब हर पेपर के लिए आपको लगभग अलग अलग तारीख मिल रही है। हिस्ट्री के लिए सत्रह मिली, पब्लिक हेल्थ न्यूट्रिशन के लिए अठारह तारीख, संस्कृत के लिए अठारह मिली, तो, तो सबके लिए अलग अलग उनको डेट मिली, तो उसी अलग अलग डेट पे जो है उन्होंने अपने आंसर अपलोड करे। इसी तरीके से जो है आपको अलग अलग सब्जेक्ट के अलग अलग डेट्स मिलेंगी जिस डेट पे आप अपनी आंसर शीट अपलोड कर पाओगे। और देखो कम से कम मिनिमम दस तारीख को पेपर आया था, मिनिमम आपको पाँच दिन का वक्त तो मिला, दस से लेके पंद्रह तारीख तक, यानी आप दस तारीख को भी काउंट कर लीजिए तो चौदह तारीख तक, यानी आपको पाँच दिन पूरे मिल गए आंसर तैयार करने के लिए आराम से। तो लगभग आपको कोई जल्दीबाजी नहीं होगी, आराम से आपको पाँच छः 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 दिन मिलेंगे और कुछ पेपरों के लिए तो आपको ज़्यादा दिन भी मिले, तो आप जो है आराम से अपना अपलोड कर पाओगे। और गाइडलाइंस मैंने आपको दिखाई दी, इस तरीके से जो है आपकी गाइडलाइंस आएंगी, ये आपकी DATESHEET हो गई। और एडमिट कार्ड की अगर मैं बात करूँ किस तरीके से आएगा, तो देखिए यहाँ पे व्यू डाउनलोड एडमिशन टिकट लिखा होगा, तो आप इस पर क्लिक करेंगे, आपको अपना S O L number, bar code और ये इस नंबर को कैलकुलेट करके डालना है। आप लॉगिन करेंगे, यहाँ पे फोर्थ सेमेस्टर का एडमिट कार्ड दिया है, आपका SECOND SEMESTER का एडमिट कार्ड ओपन हो जाएगा, उसमें आपको अपना पेपर कोड मिल जाएगा, बाकी सब डिटेल मिल जाएंगी। इसी तरीके से जो है लगभग आपका इसी हफ्ते जो है आपके ASSIGNMENT से रिलेटेड गाइडलाइंस भी इशू हो जाएंगी। या फिर अगर आपको इस हफ्ते आपकी रिलीज़ नहीं होती तो आप मान के चले आपका ASSIGNMENT जो है पंद्रह तारीख के बाद ही आएगा। जैसे ही आपका ASSIGNMENT से रिलेटेड कोई अपडेट आएगी मैं आपको तुरंत इन्फॉर्म कर दूंगा। आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस पर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और सबसे मेन बात, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखिए ताकि जो है कोई भी अपडेट आए तो आपको तुरंत मिल जाए।